गुडुमोनिवी शुडेंट्स आज का जो टोपिक है वो लोकिन डिवाइस से है इससे पहले हमने लोक नट पड़ा था आज का जो है सेकेंड नमबर पे है स्प्रिट नट एंड सेकेंड इस काश्चल नट इन दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है वह मैं आपको प्रोपर दि सेकेंड बनातें यहां पर इसका ट्रीविव दिश बनाने के लिए को छोटी मोटी तो इसकी क्यल्कुलेशन होती है वह भी आपको बता देथा हूं जैसे कि सबसे पहले हमें सेंट्र लाइन वहांक ने यहां पर हमें स्कूद धिखानी है यहां पर यह नाय बाय में दिखाने यह यह की तैश्य छोड़ देना यह यह ब्हुद वह बहुं दोगे अमारा इ17 यह नाय दिखानी ध evolving थर्द दन इसे पंदरा इधर ये ले लिया अब यहां पर जो नट की calculation थी जो नट की डामेंशन थी proper neat and clean अब आपको यहां पर दी दे दिया गया है यह है डी ठीक है अब इस डी की मदद से वापिस नट के चैप्टर पे जाएए वापिस नट के चैप्टर पे जाकर इसकी पूरी की पूरी निकाल लिए और यह नट बना ये ठीक है यह नट बना लेंगे क्योंकि यही जरूरी है पिछले चैप्टर के बेस पर यह आगे चैप्टर बढ़ते जाएंगे दिरे दिरे अब यह बना लिया यहाँ पर फ्री एंड ऐसे दिखा दीजिए कि यह सोलिड पोर्शन है और आगे तो यह अब इसके अंदर याने के हमें हाईट यहां तक मिल गई एक्ष्टर लाइं मिट जाएंगी ठीक है और यहां से क्या है इस पॉंट से इस पॉंट से उपर पॉंट लेना है यह वाली जो लाइन मैंने लिए है इसका डिस्टेंस कितना होगा 0.2 टी ठीक है यहांसे यहां तक का जो distance होगा, जो भी आएगा, 0.2D से उसका half कर देना, 2 से divide कर देना, तो यहां से यहां तक का distance हो जाएगा, मालेकि 20 नहीं आएगा, 6 ऐसा ऐसा कुछ आएगा, मालेकि 6 आएगा, ठीक है, 6 का अधर नीचे, यहां इस line से यहां तक का distance हो जाएगा, 3, और यहां से compass पास रखके हमें सरकल बना लेना है, जो सरकल बनेगा, उसके अंदर पिंग जाएगी, और यह जो सरकल बना है, यह किसके अंदर बना है, बोल्ट के अंदर है, वो सरकल, नट के अंदर कुछ नहीं अभी तक, यह हो गया, इसी के base पे हमें hexagonal बनाना है, अब D कितना रखना है, D यहां पर जो हमें मिला है, पिंग का जो यह डाया है, वो कितना मिला है, 6 मिला है, 0.2, डी करनाई पर जो भी कोई calculation आती है, वो ले लेना, वो यहां पर आ जागा, यहां से अंदर का distance क्या होगा, आपको एक, लेना है, देदे म फिदर लेना है, यह 2 अंदर लेना है, वो डिपेंड करता है आपको बनाने के उपर क्योंकि पिन जो है पिन का साइज अलग-अलग होता है छोटे के लिए छोटे यूज के लिए चोटी पिन आती है बड़ी चीज के लिए बड़ी पिन आती है तो इसको हम पिन को एज्यूम कर सकते हैं अपनी मर्जी से आई होग की आपको समझ में आ रहा होगा तो यह इसका ड्यग्राम आपको अ ऐसे बनाना है अगर आगरे में बात करें लुकर ट्रॉप इसका ड्यगराम आ अपको दिखा देते नहीं है जैसे कि जो यह इसके अंदर slot बने होते हैं इस slot का distance होता है 0.3 into d तो यह इसका distance हो गया यहां से यहां तक का slot तक का और इस से उपर portion से इस collar तक का इस collar तक का distance होता है 0.4 into d अब d जो भी है वो question में put करते चलना अब यह कहता है कि जो nut का distance lower portion से याना कि base से और top तक कितना distance होना चीए वो होना चीए 1.2 into d याने कि 1.2 into 30 अब जो भी आएगा सामने तो total height यह होना चीए उस height के अंदर यह होना चीए इतना और यह होना चीए अंदर के तरफ तो total अब इसको हम कैसे लेंगे मान दीजे total आ गया हमारा 36 तो आपने यह पांच ले लिया और नीचे वाला आगया छे यह छे ले लिया अब इसके अंदर हमें क्या करना जो हमारा डी है नट बनाएंगे उसी के बेस पर ऐसे करते हुए अब हमें यहां पर ऐसे यह बना लेना है कि इसी के अंदर हमारा इन रही है और हमारा यहां सफीन पार्ट हो गया यह मैंने बदे आपको यह मलगा होता है इस गया हिसके जो प्रण पूरा है report । अट की वह बोलड के अंदर है किसके अंदर है? बॉलड के अंदर और इसकी जो पिन है कस्टạnh की जो पिन है को मैं यह है बोलड में तो है क्योंकि उसमें भी छेद है, हौल है, हारपार होल है, साथ-साथ वो सबसे पहले जाती है क compelled-kTFE अंदर से तो कैस्टल नट स्लोटीड होता है जैसे कि ज्रीडी डाइग्राम में आपको पहले भी दिखाया था ठीक है उसके अंदर स्लोट से होता हुआ जाता इन दोनों में डिफरेंस समझ मां आ गया इसके अंदर इसके नट के अंदर नहीं है नट से ऊपर रहेगा टच र जैसे कि मैंने बोलो यहां पर अगर अगरं छोटी कर रहे है तो यहां पर नट के यहां पर दिखाना नहीं है ठीक है तो यह अपके सामने था यह दोनों को शीट बणाना याद रहे माई डिया इस्टोटर जितने पिछले चैक्टर हैं अगर अंप Стहित अकर आगर इंपर अच्छे से तो आगे आने वारे सक्टर सब इने पेश्ट पेड़ें है अगर जैसे हैं मैं बारबार नच की जुरूत पढ़ धाएं बोल्ट का भी आपको calculation पता होनी चीए तो जितने भी इनके dimension अगर आपको यह याद है तो आगे आने वाले और सारे chapter हमारे complete होते जाएंगे आज जैसे हमने पिछली वीडियो में 4 chapter start किया आज भी हमारा 4 chapter चल रहा है आगे भी 4-5 वीडियो में और 4 chapter चलेगा क्योंकि थोड़ा लेंदी है आगे आगे चलके क्या है हमें यह पूरा chapter अच्छे से समझना है तो पिछले chapter पर focus करें at least theory अच्छे से पढ़ते चले उसके ब